Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग टेस्ट नंबर 57 कवर करेंगे। 56 टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, ओके, जिसमें सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट थे। ठीक है, सो स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कुछ दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, हमें उन पर पहले उनको पढ़ना है, उसके बाद बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। ओके, स्टेटमेंट नंबर फर्स्ट है, ऑपरेशन समुद्र से, सेतु की शुरुआत भारत द्वारा कोविड नाइन्टीन से प्रभावित देशों में दवाओं को पहुंचाने के लिए पहुंचाने के उद्देश्य से की गई है। किस ऑपरेशन की? समुद्र सेतु, याद रखिएगा। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट है, भारतीय नौसेना ने भारत में ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों की शिपमेंट के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु द्वितीय की शुरुआत की है। तो ध्यान से ज़रा इनको पढ़ लीजिएगा। देखिए, जो इसमें क्या पूछा गया है, ऑप्शंस हैं आपके, केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, या फिर ना तो एक और ना ही दो। एक्चुअली जो स्टेटमेंट नंबर टू है वो सही है, क्योंकि ऑपरेशन समुद्र सेतु द्वितीय जो है उसकी स्टार्टिंग की गई थी, किस लिए की गई है? ऑक्सीजन कंटेनरों को जो है उनकी शिपमेंट के लिए, ठीक है, भारत में। सेकंड जो है, जो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है कि समुद्र सेतु की शुरुआत दवाओं को पहुंचाने के लिए नहीं की गई थी, जो ये की गई थी ट्वेंटी ट्वेंटी में, ठीक है, जब पहले कोरोना आया था तब, और वो इसलिए की गई थी ताकि लोगों को भारत में लाया जा सके, यानी कि जो लोग भारत से बाहर रह रहे हैं तो उनको भारत में वापस लाने के लिए उसकी शुरुआत की गई थी दो हज़ार बीस में। इसलिए ये फर्स्ट वाला जो है ये इनकरेक्ट है। Option number B is correct. भारतीय नौसेना ने भारत में ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों की शिपमेंट के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु द्वितीय की शुरुआत की है। अतः कथन दो सही है। ज्ञात हो कि ऑपरेशन समुद्र सेतु को, समुद्र सेतु की बात हो रही है केवल, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान स्टार्ट किया गया था, जब जो विदेशों में भारतीय फंसे हुए रह गए थे, जो लोग थे, जो नागरिक थे, उनको वापस लाने के लिए दो हज़ार बीस में, मई दो हज़ार बीस में इसको लॉन्च किया गया था। इसलिए पहला कथन गलत है। सेकंड, <clears throat> किसी निश्चित स्थान और समय में वायुमंडल में घटित होने वाले अल्पकालिक लक्षणों को किससे संबद्ध संबद्ध किया जाता है? ऑप्शंस हैं जलवायु, मौसम, वातावरण या फिर पर्यावरण। तो किसी निश्चित स्थान और समय में वायुमंडल में घटित होने वाले अल्पकालिक लक्षणों को किससे संबद्ध किया जाता है? वो है मौसम से। Option number B is correct. Next, किसी निश्चित स्थान और समय में वायुमंडल में घटित होने वाले अल्पकालिक लक्षणों जैसे कि तापमान, दाब, आर्द्रता, वर्षा या फिर सूर्य प्रकाश, बादल या वायु, बादल तथा वायु को मौसम से संबद्ध किया जाता है। नेक्स्ट है, वायुमंडल की एक परत मध्यमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है?
वायुमंडल की जो परत है मध्य मंडल, उसके, उससे रिलेटेड फोर ऑप्शंस हैं। इसका विस्तार 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। इसमें ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है। इसकी ऊपरी सीमा को मध्य सीमा कहते हैं। अधिकांश वायुयान इसी मंडल से होकर गुजरते हैं। इसकी जो ऊंचाई होती है 80 किलोमीटर होती है, सही है। इसमें ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है, ये भी सही है। इसकी ऊपरी सीमा को मध्य सीमा कहते हैं, ये भी सही है। लेकिन वायुयान इसमें नहीं, वो तो समताप मंडल में होते हैं, तो ये आंसर हो जाएगा क्योंकि यही इनकरेक्ट है। D is the correct answer of this question. कथन डी सही नहीं है क्योंकि वायुयान समताप मंडल में उड़ते हैं, अन्य तीनों कथन जो है मध्य मंडल से रिलेटेड वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, सौर वर्णक्रम सम्मिलित रूप है किसका? प्रकाश का, लघु तरंग विकिरण का, दीर्घ तरंग विकिरण का। ऑप्शंस दे रखे हैं यहाँ पर, केवल एक, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, या फिर एक दो तीन, यानी कि तीनों ही। एक्चुअली ये जो है सौर वर्णक्रम में तीनों ही सम्मिलित है, यानी कि प्रकाश भी, लघु तरंग विकिरण भी और दीर्घ तरंग विकिरण भी। It means option number D is the correct answer. सौर वर्णक्रम प्रकाश, लघु तरंग विकिरण एवं दीर्घ विकिरण तीनों का सम्मिलित रूप है, ठीक है, जिसको सोलर स्पेक्ट्रम भी कहते हैं सौर वर्णक्रम को। निम्नलिखित कथनों पर फिर से विचार करना है और उसके बाद कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है, मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा बढ़ने से उर्वरता में वृद्धि होती है, यानी कि जो उसकी उपजाऊ क्षमता होती है उसमें वृद्धि हो जाती है ह्यूमस की मात्रा बढ़ने से। दूसरा है, खनिजीकरण मृदा में पोषक तत्वों को, खनिजीकरण जो होता है वह मृदा में पोषक तत्वों को कम कर देता है। हमें बताना है कौन सा सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। एक्चुअली ह्यूमस की मात्रा बढ़ने से उसकी उर्वरता में वृद्धि होती है, ये चीज़ सही है, लेकिन खनिजीकरण मृदा में पोषक तत्वों को कम कर देता है ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। अब क्यों गलत देखते हैं आगे। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है इसका। सामान्यतः ह्यूमस की मात्रा बढ़ने से भूमि उर्वरता में वृद्धि हो जाती है। खनिजीकरण के कारण अकार्बनिक पदार्थ का उत्सर्जन होता है और साथ ही मृदा में उपलब्ध पोषक तत्व मुक्त होते हैं, जिससे मृदा में पोषक तत्वों की अधिकता होती है, यानी वृद्धि होती है, ना कि वो कम होते हैं। इसलिए सेकंड नंबर का स्टेटमेंट रॉन्ग है। आर्थ्रोपोडा समूह के अंतर्गत शामिल नहीं है तिलचट्टा, झींगा, जोंक या फिर मक्खी। तो आर्थ्रोपोडा समूह के अंतर्गत शामिल नहीं है, वो जोंक है। Option number C is correct.
बायोलॉजी से लिया गया क्वेश्चन है, आर्थ्रोपोडा समूह के प्रजातियों की संख्या पृथ्वी पर सबसे अधिक है। कीट भी इसी प्रजाति में आते हैं, तिलचट्टा, झींगा, मक्खी, केकड़ा आदि इसी प्रजाति के हैं, लेकिन जोंक एनेलिडा समूह का जीव है। तो जोंक किस समूह का है ये पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से सतत विकास के उद्देश्य क्या हैं, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के क्या उद्देश्य हैं, क्या गोल्स हैं? गरीबी निवारण और सतत आजीविका, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण, नवीकरणीय संसाधनों पर निर्भरता, या फिर उपरोक्त सभी, यानी कि सारे ही उसके गोल हैं। बिल्कुल सही बात है, option number D is correct, तीनों ही हैं ऊपर के। सतत विकास की अवधारणा को अपनाते हुए निम्नलिखित उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं। गरीबी निवारण एवं सतत विकास, पर्यावरण अनुकूलन मानवीय गतिविधियाँ, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण, दोनों ही प्रकार के संसाधनों का संरक्षण करना है, उत्पादन अवसरों का विकास करना, नवीकरणीय संसाधनों पर निर्भरता और ऊर्जा दक्षता। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, कोई भी आ सकता है, यहाँ तीन दिए हमने, लेकिन एक्सप्लेनेशन में सारे। भारत द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, सौर संगठन का निर्माण किस सम्मेलन के अंतर्गत हुआ था? बाली सम्मेलन, डरबन सम्मेलन, पेरिस सम्मेलन या फिर मराकेश सम्मेलन। सो करेक्ट आंसर जो है वो है पेरिस सम्मेलन, option number C is correct. Economy का क्वेश्चन है, नवीकरणीय स्रोतों पर अपनी निर्भरता बढ़ाने के लिए 2015 में कॉप 21 पेरिस सम्मेलन के दौरान भारत एवं फ्रांस द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की शुरुआत की गई थी। ओके, हॉटस्पॉट क्षेत्रों के संदर्भ में कुछ कथन दिए हैं, इनमें से सही कौन सा है? विश्व में कुल 25 हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं जो विश्व के 2.3% भाग पर विस्तृत हैं। विश्व के जैव विविधता बाहुल्य हॉटस्पॉट क्षेत्रों में हिमालय सबसे बड़ा हॉटस्पॉट क्षेत्र है। ए और बी दोनों सही हैं या फिर इनमें से कोई भी नहीं सही है? इनमें से कोई भी सही नहीं है। अब तीनों ही दोनों गलत हैं, ऊपर के देखते हैं इसका रीज़न क्या है। 25 नहीं है, 35 हैं टोटल, ये तो बहुत कम हो गया। ठीक है, टोटल 35 हैं, बाकी का देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन में। डी आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्योंकि उपरोक्त में से कोई भी सही नहीं है। ओके, विश्व में कुल 35 हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं जो विश्व के 2.3% भाग पर विस्तृत हैं, ये चीज़ सही थी। और विश्व की 60% प्रजातियां इन्हीं क्षेत्रों में पाई जाती हैं। भारत के भूभाग के अंतर्गत हॉटस्पॉट क्षेत्रों के पश्चिमी घाट क्षेत्र में 64.95%, इंडो बर्मा क्षेत्र में 5.13%, हिमालय क्षेत्र में 44.37% और सुंडालैंड में 1.28% क्षेत्र सम्मिलित है। तो आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कहाँ है, पश्चिमी घाट है, वहाँ हिमालय बोला गया था, that's why that is wrong. Okay, सो यानी कि कथन एक और दो भी सही नहीं है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी जैविक खाद की मुख्य किस्म या किस्में हैं? एजोला जैव उर्वरक, माइकोराइजल कवक, राइजोबियम जैव उर्वरक या फिर उपरोक्त सभी। तीनों ही हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। जैविक खाद की मुख्य किस्म है। एग्रीकल्चर का क्वेश्चन है, जैविक खाद को बायो फर्टिलाइज़र के नाम से भी जाना जाता है। कृषि के काम में आने वाली कुछ जैविक खादों की मुख्य किस्में यहाँ दी गई हैं। राइजोबियम, एजो एजोटोबैक्टर, उसके बाद नेक्स्ट है एजोस्पाइरिलम, नीले हरे शैवाल, एजोला, फास्फोरस विलेयत व माइकोराइजल कवक। ओके, नेक्स्ट, असत्य कौन सा युग्म है? नदी दी गई है और नदी के किनारे बसे नगर दिए गए हैं, इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है? डेन्यूब नदी के किनारे बेलग्रेड है, डेन्यूब के किनारे ही बुडापेस्ट है और डेन्यूब के किनारे ही वियना है और डेन्यूब के किनारे ही वारसा है। कोई तो एक गलत है, अब कौन सा गलत है? वो गलत है एक्चुअली जो वारसा है वो विस्टुला नदी के किनारे है, ये ही आंसर है क्योंकि ये ही इनकरेक्ट है। वारसा विस्टुला नदी के किनारे स्थित है, बाकी अन्य जो नगर हैं वो डेन्यूब नदी के किनारे ही बसे हुए हैं, यानी कि सही है। बाकी ये ना, ये गलत यहाँ पर नहीं टाइप हो गया है, नदी आएगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कोड के माध्यम से सही उत्तर का चयन कीजिए। एशिया तथा अफ्रीका के बीच स्वेज नहर तथा लाल सागर सीमा बनाते हैं। एशिया और अफ्रीका के मध्य की बात हो रही है, स्वेज नहर व लाल सागर सीमा बनाते हैं। एशिया तथा ऑस्ट्रेलिया के मध्य न्यूगिनी द्वीप को न्यूगिनी द्वीप जो है वह सीमा बनाता है। ठीक है, सो विच इज़ करेक्ट? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। दोनों स्टेटमेंट जो हैं करेक्ट हैं। एशिया तथा अफ्रीका के मध्य स्वेज नहर और लाल सागर सीमा बनाता है, ये चीज़ सही है। और एशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच न्यू गिनी के द्वारा न्यू गिनी द्वीप जो है वह सीमा बनाता है, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा अकॉर्डिंग टू मी। देखते हैं आंसर करेक्ट है। वर्ल्ड Geography का क्वेश्चन था, दोनों कथन सही थे। पौधों में सूक्ष्म पोषक तत्व हैं नाइट्रोजन एवं पोटाश, फास्फोरस और मैग्नीशियम, लोहा, जिंक और मैंगनीज, या फिर कैल्शियम और गंधक। विच इज़ करेक्ट ऑप्शन? लोहा, जिंक और मैंगनीज है। Option number C is correct.
पोषक तत्वों को पौधों की आवश्यकतानुसार निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। मुख्य पोषक तत्व हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं पोटाश। गौण पोषक तत्व हैं जो द्वितीय स्थान पर हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम व गंधक। सूक्ष्म पोषक तत्व हैं लोहा, जिंक, कॉपर व मैंगनीज और मॉलीब्लेडनम। अच्छा, ये इसी के हैं, सूक्ष्म पोषक तत्व के ये, मुझे लगा एक और कैटेगरी है। हाँ, मैंगनीज के बाद है मॉलीब्लेडनम, बोरॉन एवं क्लोरीन। ओके, नेक्स्ट, किसी भी परितंत्र में निम्नलिखित में से किन को अपघटक जीव कहते हैं? ऑप्शंस हैं केंचुआ, जीवाणु, विषाणु या फिर कवक। केवल एक, केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो, तीन और चार, केवल तीन और चार, केवल एक, दो और चार। करेक्ट आंसर क्या है? अपघटक के रूप में किसी भी परितंत्र की बात हो रही है तो रखा जाता है इनमें से केचुआ को माना जाता है, जीवाणु को भी माना जाता है, कवक को, विषाणु को नहीं माना जाता। आंसर नंबर जो आंसर जो है डी ऑप्शन हो जाएगा। एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है। अपघटक वे जीव होते हैं जो जटिल कार्बनिक यौगिकों को कार्बनिक तत्वों जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं पोषकों में खंडित करने में सहायता करते हैं। इस प्रक्रिया को अपघटन कहते हैं। केंचुआ, जीवाणु तथा कवक प्रमुख प्राकृतिक अपघटक हैं। नेक्स्ट, एक खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित में से सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? उत्पादक की, प्राथमिक उपभोक्ता की, द्वितीयक उपभोक्ता की या फिर अपघटक की। तो प्रश्न क्या है? एक खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित में से सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? उत्पादक की होती है और किसकी होगी? Option number A is correct. Environment का ही क्वेश्चन है। एनवायरनमेंट एग्जाम में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो बहुत सारे क्वेश्चंस आने लग गए हैं एनवायरनमेंट से, इंडियन Geography से, मॉडर्न हिस्ट्री से, पॉलिटी से। यही सब्जेक्ट जो है कवर करते हैं एग्जाम को ज़्यादातर। और कुछ एक क्वेश्चन एग्रीकल्चर को करंट, करंट अफेयर्स होता है, ठीक है, एक मेजर पार्ट उसका। सो ठीक है, किसी भी खाद्य श्रृंखला में उत्पादक सर्वाधिक संख्या में होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? रासायनिक चक्र, जैव भू रसायन चक्र, भू वैज्ञानिक चक्र या फिर भू रासायनिक चक्र। सो, अ, पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को कहते हैं भूवैज्ञानिक चक्र। Option number C is correct. ये भी एनवायरनमेंट का है। एक परितंत्र में विभिन्न घटकों के माध्यम से पोषक तत्वों की गतिशीलता को पोषक चक्र या जैव भू रसायन चक्र कहते हैं। परितंत्र से पोषक कभी समाप्त नहीं होते, बल्कि ये बार-बार पुनः चक्रित होते रहते हैं एवं अनंत काल तक चलते रहते हैं। नेक्स्ट, कथन और कारण वाला है, जिसमें कथन है अधिकांश परजीवी या फिर पैरासाइट रोगजनक होते हैं। कारण है क्योंकि परजीवी परपोषी यानी होस्ट के भीतर या उसके ऊपर रहकर उसे क्षति पहुंचाते हैं। ऑप्शंस एज ऑलवेज वही हैं, चाहे तो आप देख सकते हैं। कथन सही है, कारण भी सही है, कारण कथन की सही व्याख्या करता है, या फिर कथन और कारण तो सही है लेकिन व्याख्या सही नहीं करता, या फिर कथन सही है कारण गलत है, या फिर कथन गलत है वह कारण सही है। पढ़ दिए आज मैंने, ठीक है। सो, अधिकांश परजीवी पैरासाइट या फिर रोगजनक होते हैं, सही बात है, क्योंकि परजीवी परपोषी के भीतर या उसके ऊपर रहकर क्षति पहुंचाते हैं, इसका कारण भी सही है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। बायोलॉजी से है, अधिकांश परजीवी यानी पैरासाइट जैसे जीवाणु, विषाणु, कवक, प्रोटोजोअन, कृमि आदि मनुष्य में रोग पैदा करते हैं, इसलिए अधिकांश परजीवी रोगजनक हैं क्योंकि ये परपोषी के भीतर या उसके ऊपर रहकर उसे क्षति या हानि पहुंचाते हैं। नेक्स्ट आंसर दिख गया। विडाल परीक्षण का संबंध किस रोग से है? एड्स से, मलेरिया से, न्यूमोनिया से या फिर टाइफाइड से? विडाल परीक्षण का संबंध जो है वह टाइफाइड से है। Option number D, am I right? Yes. Typhoid ज्वर की पुष्टि विडाल परीक्षण के द्वारा की जाती है। क्वेश्चन नंबर 19 को छोड़ रहे हैं हम, ये पढ़ेंगे डायरेक्ट 20। निम्नलिखित में से मानव शरीर के किस अंग में निषेचन की क्रिया होती है? गर्भाशय में, अंडवाहिनी में, अंडाशय में या फिर गर्भाशय ग्रीवा में? तो यह होती है अंडवाहिनी में। Option number B is correct. ये भी बायोलॉजी से है। निषेचन स्त्री जनन तंत्र के अंतर्गत अंडवाहिनी में संपन्न होता है। यहाँ नर युग्मक यानी कि शुक्राणु, मादा युग्मक यानी कि अंडाणु, अंडाणु में निषेचन क्रिया के द्वारा युग्मजन, युग्मनज का निर्माण करते हैं। ओके, सो 20 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं और टेस्ट 57 कंप्लीट हो चुके हैं। अगर पीडीएफ की नीड है तो वैसे तो लिंक साइट के जो है उसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वीडियो के, फिर भी इस पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। ओके, सो ठीक है, हो गए कंप्लीट। 57 टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, मायने रखते हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चंस कवर हो चुके हैं। एक्सप्लेनेशन को अगर मिक्स करते हैं, उनको भी इंक्लूड करें तो और भी ज़्यादा क्वेश्चंस कवर हो चुके हैं। सो ठीक है, देख लीजिएगा, रिपीट करके स्पीड को बढ़ा के देख लीजिएगा। Okay, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना और दूसरों का। Bye bye, take care.